हाई दियर, LSRW part 16 में आप सभी का स्वागत है, इसमें हम देखेंगे hunger adjectives hunger adjectives क्या होते हैं, जब आपको भूक लगती है तो उस टाइम पे आप अलग-अलग सब्दों का यूज करते हैं सब्दों को ही आप बोल सकते हो, hunger adjectives तो आईए वीडियो की सुरुवात करते हैं, lesson carefully and then write आपको ध्यान से सुनना है और उसके बाद लिखना है तो जैसा जैसा हम बोलते जाएं वेसा वेसा आपको लिखते जाना है तो copy और pen like ready हो जाईए, लिखिए I am disturbed, disturbed, full stop, नीचे वाली line से लिखिए I am full, I am full, fullest of, फिर next line से लिखिए I am hungry, I am hungry, फिर fullest of, next line से लिखिए I am starving, I am starving or, I am famished, I am famished अब जो कुछ भी आपने लिखा है, सब कुछ स्क्रीन पर दिया है जिस word में भी आपने spelling mistake किये है, उसे सुदाने की कोशिस कीजिएगा अब आईए इसका meaning देखते हैं, words power में जिसे हम बोलते हैं, I am disturbed यह जो rectangle safe है, यह आपका pet है जब आपके pet में बिल्कुल भी जगानी होती है पूरी तरह से आपका pet खाने से भरा हुआ होता है तो उस टाइम पे आप बोल सकते हो, I am disturbed हमने यहाँ पे I am का short form यूज किया है, I am इसी तरह से जब आपका pet थोड़ा सा खाली हो जाए लेकिन जब आपका pet आदे से भी ज़्यादा खाली हो जाए यह yellow color है, यह आपका pet भरा हुआ है और जो blue color है, dark blue, यह आपका pet खाली है तो उस time पे क्योंकि जब आपका pet आदे से ज़्यादा खाली होगा तो उस time पे आप बोल सकते हो, I am starving, या फिर आप बोल सकते हो, I am famist तो आप इस screenshot ले सकते हो, अपने पास save करके रख सकते हो ताकि इस से आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किस time पे हमें कौन से word का use करना है अब next देखते हैं हमने यहाँ पे verb यूज किया है B, देखिए B की अलग अलग form होती है first, second, third आप देख सकते हो, देखिए बहुत बार स्टुडेंट बोलते हैं कि verb और verb की first form same होती है अगर same होती है तो यहाँ पे B की first form is, am, are हो रही है, तो यह कहाँ पे same हो रही है और हमें सब verb में ing लगता है ना कि first form में, क्योंकि first form में लगता तो ising, aming, areing ऐसा होना था लेकिन ऐसा नहीं होआ है, तो इसका भी screenshot आप ले सकते हो अब खुद से ingles बनाने की कोशिस करें, आपके सामने 3 sentence है, मुझे भूख लग रही है, मुझे बहुत जोर वाली भूख लग रही है, मेरा पैट फूल भड़ा हुआ है लब बिल्कुल भी खाने की जरुवत नहीं है, आप वीडियो को पॉस कीज़ेगा, मन से बनाने की कोशिस कीज़ेगा, इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि मैं यहां फे बहुत कुछ छोटे से वीडियो में करवा देता हूँ I hope कि आपने बना लिया होगा, तो बना लिया है तो आप चेक कर लीजे, मुझे भूख लग रही है, I'm hungry, मुझे बहुत जोर वाली भूख लग रही है, तो आप बोल सकते हो, I'm starving, मेरा पेट फुल भरा हूँ है, I'm disturbed, इस तरह से I hope किस वीडियो से आपको बहुत किस सीखने को मिला होगा, thanks for watching and see you next time